प्रधानमंत्री नरंद्र मोदे के आहवान पर रात 9 बजे 9 मिनट के लिए देश की जन्ता ने जवरदस्त एक जूटता का पड़िचे दिया सहर हो या गाउं हर जगह लोगों ने दिया मुम्बत्ती चार्च और मोबाइल फ्लेश लाइट जिला कर इस एक जूटता का पड़िचे दिया आपको बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी ने कोरोना जैसी महामारी के अंदकार को खत्म करने के लिए लोगों से अपील करते हुए 9 मिनट का समय मांगा था और देश की जन्ता ने भी प्रधानमंत्री को निराश नहीं किया आप देख सकते हैं कि हर जगय एलेक्ट्रिक से जलने वाली घर की लाइटें पूरी तरह से बंध है सिर्फ और सिर्फ वही रोशनी दिखाई दे रही है जिस चीज को जलाने के लिए प्रधानमंत्री मोदी ने कहा था आज भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश की जनता को ट्वीट कर याद दिलाया था प्यम मोदी ने लिखा था कि यह दीप जलाना इस बात का पतीक होगा कि कोरोना की खिलाप इस लड़ाई में कोई अकेला नहीं है इससे पहले प्यम मोदी ने वीडियो कॉन्फेंसिंग में कहा था कि उस प्रकास के बीच हम सब अपने मन में संकल्प करें कि हम अकेले नहीं है 130 करोर भारतिये एक ही संकल्प से बगए है हमारे उत्सा से बड़ी कोई ताकत नहीं है कोरोना के विरुद्ध युद्ध को भी इसी उत्सा से जीतना है देश की जन्ता ने भी प्रधानमंत्री मोदी को निराश नहीं किया है लोगों के उत्सा को देखकर यह कहा जा सकता है कि कोरोना की लड़ाई में हमारे पास संसाधनों की कमी जरूर है लेकिन उस कमी से हम लोगों को घबराने की जवरत नहीं है राज जिहो या किंद्व सभी सरकारे संसाधनों को ठीक करने में लगी हुई है ऐसे वक्त में हम भी आपसे यही अपील करते हैं कि अपने उत्साह को बनाए रखिये और सरकार का साथ दीजे जिससे की कोरोना की इस लड़ाई को हम लोग जीत सकें कि अबाद पस्तारी का साथ ओर हुई है हुई है, इसना आपसे बनापसान के पूली करने में लागी को अपने रखिया झाल झाल